कॉंजूगेट आप कॉंप्लेक्स नंबर क्या होगा पहले बात इसको तो रिपर्जेंट किया जाता है रिपरेजेंट इड़ और इसको अधिस पहल है कि एक कम्प्लेक्स नंबर कोंप्लेक्स नंबर कोई नंबर कोई डेड़ है कि एक पीड़ इस नहीं है कि ए इंगे अगया हाँ हाँ इसको टाइट करता ना यार अब आया है आगया है क्लियर है तो तभी से तो अन करके चला रहे हो जाता हूं बंद किये रही हूं लिख लेना लिए मेरे सासत लिखते रहो एनी कॉंप्लेक्स नमबर यह आपको लिखा जाएगा जेड एक्स प्लस आयवाई दूसरी बात कि इसको तब कॉंजुवेट को रिप्रेजेंट के रहता है रिप्रेजेंटेट बाई जेड बार से जेड बार या कई बार इसको जेड ऐसे डैस से या कई बार जेड कंपोनेंट से तीनो एक ही इसका रिप्रेजेंटेशन है z bar equal to x minus i y हो जाएगा जैसे मालो की minus z is equal to 2 minus i तो इसका z bar हो जाएगा 2 plus i सिर्फ i का sign चाहिए z bar z equal to मैं लिखा minus 3 i plus 4 तो z bar is equal to i का sign i का sign पकड़ पकड़ के change करेंगे तो i 3 i plus 4 जैसे मालो कहीं z is equal to minus 2 minus i है minus 2 plus i है तो फिर से i का sign पकड़के बाकी real part वाले को कुछ नहीं करेंगे यहाँ फिर minus i हो जाएगा बास समय नहीं रही है यह minus 2 minus i हो जाएगा ऐसा नहीं कि जैसे मालो की z is equal to है अपने पास 3 i minus 4 तो आपका भी z bar equal to ऐसे बीच में यहाँ प्लस नहीं करेंगे i का 3 i minus 3 i minus 4 यह हो गया अगर इसको polar form में लिखना हो coordinate system पे यह नहीं इसका photo देखना हो कि photo कहा होता है यह देखो बिलकुल जैसे देखो यह है x यह y है मैंने एक z आपके सामने लिया कि यहाँ कहीं z होगा z का मतलब है x कामा अब z बार लिखना होगा तो z बार क्या हो जाएगा x बार जो z बार है क्या इस z बार को x कामा minus y बन रहा है क्या है मतलब यह y का मीचे just बिलकुल mirror image rear axis के बहुत mirror image z x minus y और यह हो जाएगा आपका z बार मालो की मैजे यहाँ का mirror image यहाँ लिखना हुआ तो यह हो जाएगा actual में minus x कामा y और minus x कामा y का मतलब क्या हुआ जरूर किसी ना किसी का यह निकल के आएगा minus z बार देखो तो z बार देखो तो अरे इसका इसका देखो तो जाहन से अब हम इसका minus करेंगे तो minus से फ्रसेखो जाएगा देखो यही बात लिखा किया है यहां पर हो जाएगा तो ज़िए दिखो जेड-6 minus y हो जाएगा से दोनों मैनस जाएगा तो जाएगा minus जेड आइ यह चारो मिलके एक बनायेगे क्या स्कोर जोएग यह चारों मिलके एक रिक्टेंगल बनाएंगे यह इसका Mirror image है इसका Mirror image ऑडिजिन फेट यह तो ऐसे इसका फोटो होता है ठीक है चौथे के बाद पांचवे नमबर पर आते हैं देखो अपने पास Z is equal to है X plus IY Z bar is equal to हमको पता चल गया है X minus IY जिरा हम दोनों को जोड़ दे Z plus Z bar करेंगे तो क्या मिलेगा जाने देखो तो पच्छो क्या मिल रहा है 2X मिल रहा है क्या और यह 2X का मतलब यह हो गया कि तू रियल पार्ट आप Z मतलब हमेशा Z plus Z bar की value आई तू रियल पार्ट आप Z अच्छा अच्छा बताओ इनको घटा देते हैं जाना Z minus Z bar बताओ क्या आएगा हमने जैसे इनको घटाया X से X कट गया IY और IY मिलके 2I हो गया मतलब यह हो गया आपका 2IY इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ 2I into imaginary part of Z और जो देखो finally जो इस बात पर हम पहुंचे हैं वो यह बात यहाँ पर याद करने वाली साथे नमबर पर बात है वो याद करने वाली बात यह है कि real part of Z जब भी आप से पुछा जाएगा न तो real part of Z हो जाएगा Z plus Z bar by 2 Z plus Z bar by 2 एकदम महुत हमेशा यह करेंगे और imaginary part of Z is equal to आपका यह याद रखेंगे Z minus Z bar by 2I देखो तो imaginary part of Z जाएगा Z minus Z minus Z bar by 2I यह वाली बात जाके हमेशा यही बात करेंगे जब भी imaginary बात पुछेगा और real part पुछेगा ठीक है इधर काटाते हैं च्छा पाइट ना आते हैं शाथवे नंबर पर जैसे मानलों की कभी यह कोई कुछ है यह से मानलों की कोई भी दे दे कि अगर आपका कोई इमेज कोई आपका कोई complex number है मतलब एंअ complex number यहां और इमेजनरी पार्ट जीरो होने का मतलब क्या चीज़ है आपका जेड माइनस जेड बार बाई टू आई किसकी बराबर इसका मतलब कि जेड बराबर जेड बार है यह ज्यादा इंपोर्टेंट है जब भी आपको कोई जेड इस प्योरली रियल बोलेगा जेड इस प्योरली रियल आप ऐसे भी सोचो कि एक जेड मतलब मैंने खाट टू और इसका टू बार भी आईगा आई वाला पाट जीरो है तो जब भी आएगा j is purely real तो आप ये वाली बात इसके साथ साथ ये काम करना है कि j is equal to j बार आपको करना है ये वाली बात भीषान रखने वाली बात है आठवे नमबर पे आते है अगर मालो बोलता है j is purely imaginary j is purely imaginary ये इसका मतलब ये हुआ कि real part of j क्या हो जाएगा आपका जीरो यानि आपका j plus j bar by 2 is equal to 0 मतलब आपका j is equal to 0 तो जब भी सवाल में आपके सामने आए कि j is purely imaginary तो इसको दो पार्ट में हम बाट देते हैं तो पार्ट दो ब्रांच में दो तरीके से इसको सोचते हैं एक तो ये कि j बराबर कुछ हमने ले सकते हैं lambda time i क्यों lambda time i क्यों ले सकते हैं क्योंकि purely imaginary है तो कुछ something multiple आप आई होगा z is purely imaginary मतलब z lambda i या z plus z bar is equal to 0 इन दोनों में से कोई एक यूज करेंगे जैसा सवाल का requirement होगा आई नहीं दोषिए नहीं जब सवाल दोड़ा हो टो यह से काम करेंगा कई बार रेसीओ होगा इस पर काम कर जाएगा जब ड़ीज़ बार का कर रेसीओ गार अगरे तो लेमड़ा तो नहीं आई का इमेजरी में रियल पाट गाइब हो गया और आपका या जेड़ प्लस जेड़ बार इकोल टो जिरो दोनों ही मैक्सिमम टाइम यूज होते हैं सवाल अपने आप बताता है कौन सवाला यूज करना है जैसे रेशियो हुआ तो ये यूज कर लेंगे रेशियो नहीं हुआ तो यूज कर लेंगे आते हैं इसके प्रोपर्टी पर अच्छा एक चीज हो रहें नाइन्ध नंबर पर लिखा देते हैं उसके बार प्रोपर्टी पे आते हैं नाइन नंबर पर एक बात बताओ, हमने आपको बताया था कि mod z का मतलब इनकी लंबाई होती है यहां से, mod z का मतलब है, अभी आगे पढ़ेंगे भी nosad ka मतलब, तो mod z का मतलब क्या है यह होता है distance of distance of z from zero from zero comma zero तो भोले इसका distance किसके बढ़ाबर एक स्कार्द लसाइब आप यहां पर इसका मतलब मौज जेट की वैलू हो जाएगी अंडरूज में किसके बढ़ाबर एक स्कार्द प्लस वाइस अब जड़ा देखो जेड इन्टू जेड बार निकालने का मन कर रहा है जेड़ एक्स प्लस आई भाई है औ और यह एक्स माइनस आई वाई यह जेड़ बार दोनों का मुल्टिप्लाई किया गया है क्या यह एक्स एसक्वाइर मैनस भी स्कार्द माइनस आई वाई का स्कार्द क्या यह है आई स्कार्द एक स्कार्द प्लस वाई स्कार्द हो गया मतलब जेड जेड बार की वैलू क्या आरे वाद समझने मतलब कहने का यह मतलब चला कि जब भी आपका जेड़ बार पुछेगा तो जेड़ पार एक जेड़ अपन मौड जेड़ स्क्वाइर भी हो सकता है नहीं उल्टा में लिख दिया क्या हा मतलब क्या लिख दिया हमने इसको आशी दिधा 2.0 माल temos nóis इसको हम यह सकते है कि पूछेगा थो मौँचे उसको अपन जेड़ भार मने है यह एक आसे तक इसकते हैं सवाल के WILL कर मेंन कैसाओ से आप डाधकन प्रोपर्टी प्रोपर्टी भीligen इसकी प्रपर्यटी पिदो हाए थार अबब नोट कर लो प्रोपर्टीuld प्रोपर्टी और लें इसके अर्फ T aja इन के डियक को क्यार अपर्डीज हे उसको देखते हैं यह वाला अब आप सोचो कि जेड का बार का वापस बार करेंगे तो क्या मिलेगा लोजिकल है कि आई वाई का साइन करेंगे फिर आई वाई का साइन आ गया फिर 10 लें के बाद 11 नमब नहीं चलेगा जाला बहुत जाला सोचना पड़ेगा ऐसे फटापट हो जाएगा दो complex number को जोड़ो या घटाओ और उनका एक साथ बार लो तो इनको अलग अलग बार के बरावर हो जाएगा देखो आपका z अगर मालो x प्लस आई वाई है उसका बार लेंगे तो x माइनस आई वाई फिर उसका बार लेंगे तो वापस मिल गया वाई चीश ट्रवर बार में वापस आगया दो प्लस है तो यह हो जाएगा या इसका extended फार प्लस z2 प्लस z3 प्लस z4 डॉट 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 zn तक अगर है और यह सब का अगर बार है तो सब को अलग अलग हो जाएगा z1 बार प्लस z2 बार प्लस प्लस दॉट डॉट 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 ≥ हाँ बिल्कुल अच्छा 11 नंबर पर आपका 12 नंबर पर दो का जेड़ वन जेड़ टू का बार इसका मतलब यह हो गया जेड़ वन का पार इंटू जेड़ टू का बार आधर बार अच्छा 2 का मल्टिप्लाई करके बार निकाल है है सब कुछ ओपें कर देता है यहाह आगर आपके पास Z1, Z2, Z3, Z4, .0 , Zn तक हो है तो इसकी वेलू अगर सबका बार है यह तो जेड़ वन बार इंटो जेट टू बार इंटो जेट त्री बार इंटो डॉड डॉड जेड एन बार ठीक है फिर आपका बेस ग्यारत भारत के बाद तेरा नमबर प्राते है तेरा नमबर प्राते है 13 13 वो गया जेट वन भाई जेट टू अगर ये आपका दो नमबर कंप्लेक्स नमबर डिवाइडेड है इनका बार इस सेम है जेट वन का बार अपॉन जेट टू का बार बिल्कुल सेमिलर प्रोड़क्ट की तरह ही है तो ये आपका नेचे की तरह बार हो गया अच्छा तेरा नमबर पर तेरा नमबर बार चोजा नमबर पर चोजा नमबर लिखे ने ठीक है इतना ही लिख लो पहले हाँ यह तो प्रसमाल हाँ सब्समाल हाँ फाइंड रियल एन इमेजनरी पार्ट आप इमेजनरी पार्ट आप जेड इकोल टू माइनस आई अपॉन थ्री प्लस टू आई तब पहले एकस्टिज मेरे सुन लो दो तरीके से सो करेंगे देखो एक तो आपने पास यह रियल पार्ट आप जेड पूछ रहा है तो इसका दो तरीका है यह एक तरीका जो होगा पहले दो जब ऐसा अगर कॉंप्लेक्स नंबर पूरा आ जाए न तो पहले उसकी कॉंजूगेट से हमेशा मल्टिप्लाइ करके नीचे वाले को रियल बना लिया करो करना बोलते हैं जिसको नीचे में उपर नीचे में इसके ऐसे मटीप्लाइ करो थ्री मैनस तू आई अपन घ्लक तु है विल्कुल सही है पर आपका स्था ट्री मींटिप्लाइ कर लें उपर एसे मृटीप्लाइ करेंगा है ओ और यह होजाएगा माइनस थ्री और माइनस 3i कितना हो जाएगा 7i और यह माइनस और माइनस माइनस हो जाएगा माइनस 2 हो जाएगा अपॉँ तो माइनस 2 हो जाएगा है माइनस माइनस प्लस फिर 2i स्क्वाइर यह प्लस 2i स्क्वाइर अपॉँ नीचे में 3 का स्क्वाइर माइनस 2i का स्क्वायर यह हो गया 6 माइनस 2 4 माइनस 7i अपन 9 और प्लस 4 13 तो रियल पार्ट हो गया इसका 4 by 13 और imaginary पार्ट हो गया इसका माइनस 7 by 13 अभी के लिए तो बहुत सही है जिस सवाला मैं उपनेचे दिख रहा है उसके लिए तो बहुत सही है लेकिन माइनस सवाला मैं ने ऐसे दे दिया इप Z is a complex number अगर Z को यह complex number है such that such that Z minus 1 upon Z plus 1 is purely imaginary इस प्योर्ली इमेजनरी प्योर्ली इमेजनरी देन देन माड जेड की वैलू क्या होगी या अगला सवाल यह बस यह सवाल ले देते हैं जरा करो इसको यह सवाल यहां पर कि अगर रियल पार्ट आफ वन भाई जेड इस लेस देन हाफ देन लोकस आफ जेड और हमने बहुत सरकल में लोकस का सवाल किये हैं देन लोकस आफ जेड त्थीक है जाल लिकरो फटा फट फट प्रपटीज के यूज करेंगे ना जेड इसको पूरा का पुरा कैसा है अब देखो कोई भी मैंने कहा तेको आप मैंने क्या कहा कि अगर कोई प्योर्ली जैसे माल मैंने कहा कि यह कि यू है यू एक कॉंपलेक्स नंबर है सुचना ज क्या हुआ कि जेड एड प्लस यू प्लस यू बार क्या हो जाएगा इज एकोल टू जीरो समझ रहो और यह एक प्लेक्स नमबर जेड के वाज़ा है कौन से कंप्लेक्स नमेल लिखा है यू अब जो देखो हमने माल लिए कि यही जो यू है वो है जेड प्लस वाइड प्लस मैंने माल की को ओंपलेक्स नम लिखा है विए यहालम पूरा कॉल दू लिखर आना प्लस यह का तो बना डध्य लखर यहां है प्योर को लिए हमेजनरी है क्योंbars नमर लिया ठीक erstmal अदिक मudशतना यह घोर contract हंदने माइनस इस में इस को पूरे को अफूरे को तो यह पनी इच्वीन हेeluже हाँ बस वो तो खुझी खुलते हैं ना हम जान मुझके सस्पेंस क्रियेट कर रखें अभी लग यह वा गया आपका इस सेम एज माइनस अब देखो जेड माइनस वन पूरे का बार अपॉन अभी भी सस्पेंस नहीं खोला मैंने जेड प्लस वन का बार यहां तक तो समने किया अब इसके बार खुल गया गा अब इसके बार जेड बार माइनस वन बार अपॉन जेड प्लस वन बार अरे क्यों खुलेगा तो इसी ना अब इसके बार माइनस जेड बार तो इसी रहेगा माइनस वन का वन हो गया जेड बार तो इसी रहेगा प्लस वन हो गया यह आपका सब्सक्राइब करें क्रॉसमों सब्सक्राइब एक अधर फोल्स जानमुश कि इतना टाइम कीचँ एपर हमखे साथ्य। प्रेशी ओंड़ी सारी मैं इंद सींटा एन पर फिर माईनफी कट माइनस सेट मुस्ट होनी एंद परद ऑर फिर हेद यह ओं त्ससेटो बां और यह माइनस सेट बाइन सेट बाहर है इंक दुठे माइनस सब्सक्राइब करते हैं कभी यह जब अगर उधर नहीं लेके गए समस्या बढ़ गए अरे उससे करेंगा तो बहुत टाइम लगेगा नीचे को पर सब्सक्राइब करते करते हैं फिर लास्ट में एक सब्सक्राइब निकालना बड़ा कठीन काम हो गया ठीक है दूसरे सवाल पर आते हैं नोट कर लो सब्सक्राइब ना बड़ा ने रियल पार आप 1 बाई जेट लेस देन 1 बाई टो उपर नीचे जेट जेट बार जब आपको जाद हो पिछे जब रियल पार पुछा था ला एक आप आप किया था हमने तो यहां पर नीचे हम मौलटिप्लाइब कर देंगे जेट बार से तह यहां पर हो जाएगा Z bar, लेस देन 1 by 2, और यह हो जाएगा real part of Z bar का मतलब X minus IY, आई बाइबास समझ में, और यह अभी भी रहन देते हैं, अभी Z bar रहन देते हैं, नीचे में mod Z का square हो गया, सही एना ऐसा, और यह less than 1 by 2, अब जो जेट बार का मतलब हो गया, आपका X minus IY, और यहां से X square plus Y square हो गया क्या, और यह less than 1 by 2, बोलो इसका real part कितना है, क्या X upon X square plus Y square है क्या, less than 1 by 2, cross multiply कर लिया जाए, जैसे cross multiply करेंगे, तो आप लोगा answer सही आए, कोई गरबड नहीं है answer में, बस आप लोगा answer X Y में नहीं है, जीज़ जार, कहाँ inequality है, हमने define किया है, real part मतलब रियल नमबर को 1 by 2 से स्टा किया हूँ, इसमें तो आई आए है हो, आए कहाँ, कहाँ, इसमें आई एक्चुल में कहाँ आएगा, रियली तो नहीं आएगा, हमने तो लिखा हुआ है, यह सब इसका real part लिखा तो बस देखो, real part यह है, आई गाँ हो गया, आई बास समझ में, एक्सिस कार प्लस य स्कार माइनस 2x greater than 0, एक माजर चेक कर लो कि क्या मैंने सही लिखा गए न, एक्स अपाउन एक्स स्कार प्लस य स्कार इसको इदर भेजा, इसको इदर भेजा, यह जा सकता है क्योंकि यह पोजिटिव नमबर है, तो ठीक है, यह आपका आउसर जाएग सब्सक्राइब करेंगे, मौडलस की प्रोपर्टी, मौडलस के सवाल करेंगे, तो दोनों पे मिक्स सवाल करेंगे, वह अच्छे सवाल बनेंगे, ठीक है?